नमस्कार दोस्तों, लगातार आ रहे व्हाट्सएप मैसेजेस में एक और मैसेज जो हम लोगों को इन दिनों थोड़ा परेशान कर रहा है वो है, या जो क्वेश्चन हम सब के सामने है वो ये है कि क्या 31 मार्च से FinancialYear एंडिंग बढ़ा करके 30 जून कर दी गई है या नहीं, particularly for the FinancialYear 19-20। तो आज की इस वीडियो के थ्रू इसी प्रश्न का उत्तर जानने का और इससे जुड़े प्रश्नों का उत्तर जानने का प्रयास मैं आपके साथ करने वाला हूं। तो जैसा कि सर इस वीडियो का टाइटल है, अब मैं कुछ प्रश्नों के रूप में आपके साथ ये बातें डिस्कस करने जा रहा हूं ताकि हमारे पास क्लैरिटी रहे। क्या भारत सरकार ने वित्त वर्ष 2019-20 की अंतिम तिथि बढ़ाकर के 30 जून 2020 कर दी है? इस प्रश्न का उत्तर सर नेगेटिव है। भारत सरकार ने कतई 31 मार्च 2020 से FinancialYear की टर्म को बढ़ाकर के 30 जून 2020 नहीं किया है। दूसरा प्रश्न, आरबीआई ने वित्त वर्ष 31 मार्च क्यों कर दिया है? मैं सिंपल सा सर इस बात पर केवल ये कह सकता हूं कि आरबीआई अब तक अपना FinancialYear फॉलो करती थी 1 जुलाई से लेकर के अगले साल 30 जून तक का, but to be in alignment with government of India the RBI board has propose near about fifteenth of Feb 2020 के हमारा भी FinancialYear जो है वो 1 अप्रैल से लेकर के 31 मार्च कर दिया जाए। तो कहीं भी सर आरबीआई ने भी अपने FinancialYear को रादर जुलाई टू जून की जगह सर 1 अप्रैल से 31 मार्च कर लिया है, तो कहीं भी एक्सटेंशन की कोई बात नहीं है। अगला प्रश्न, क्या आयकर कंप्लायंस हेतु वित्त वर्ष बढ़ा करके 30 जून 2020 कर दिया गया है? सर इनकम टैक्स कंप्लायंस जहां तक इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड है, जैसा कि मेरा अगला प्रश्न है कि जहां तक सर इसका लेना देना इन्वेस्टमेंट हेतु है, वहां तो सर Tax compliance package में गवर्नमेंट ने स्पेसिफिकली आपको एक रिलैक्सेशन दे दिया कि आप 30 जून 2020 तक भी अगर इन्वेस्टमेंट करेंगे टैक्स सेविंग या कैपिटल गेन अकाउंट स्कीम के इन्वेस्टमेंट करेंगे या री इन्वेस्टमेंट इनटू न्यू एसेट करेंगे कैपिटल गेन के पर्पजेज से, वहां हम आपके 31 मार्च की जगह 30 जून तक के इन्वेस्टमेंट्स को भी एलिजिबल मानेंगे। लेकिन FinancialYear 19-20 इनकम टैक्स के पर्पजेज से सर निश्चित रूप से 31 मार्च 2020 को ही समाप्त होगा। हाँ, 30 जून 2020 जो डेट एक्सटेंशन की गई है वो इन्वेस्टमेंट के पर्पजेज से, नोटिसेस के पर्पजेज से, सैंक्शंस के पर्पजेज से ली गई है। उसका मतलब ये नहीं है कि FinancialYear 19-20 इनकम टैक्स के पर्पजेज से 1 अप्रैल 19 से 30 जून 2020 कर दिया गया। FinancialYear वही रहेगा 1 अप्रैल 2019 से 31 मार्च 2020, यानी आपने जो इनकम इस पीरियड में कमाई है 1 अप्रैल 19 से 31 मार्च 20, केवल उसकी इनकम पर ही सर आपको असेसमेंट ईयर 20-21 में टैक्स देना पड़ेगा। और एक अंतिम प्रश्न है सर, होम लोन का ब्याज जो 30 जून 2020 तक चुकाया जा सकता है, उसकी कटौती 31 मार्च 2020 तक के ब्याज की मिलेगी अथवा 30 जून 2020 तक के ब्याज की? तो मैं यहाँ पर एक बात स्पष्ट कर देता हूं सर इनकम टैक्स के पर्पजेज से होम लोन का इंटरेस्ट जो हम सेक्शन 24 क्लॉज बी में क्लेम करते हैं वो एक्रूड बेसिस पर मिलता है। तो चाहे आप जो आरबीआई ने अभी प्रपोजल दिया है बैंकों को अलाउ किया है कि बैंक एक मॉरेटोरियम अलाउ करें, तो मान लीजिए आप बैंक से और मॉरेटोरियम की सुविधा ले लेते हैं और इस वजह से आप मार्च की ईएमआई नहीं देते, तो भी सर आपका इंटरेस्ट जो मार्च महीने का होगा उसका आपको सेक्शन 24 क्लॉज बी में क्लेम करने का अधिकार सुरक्षित है। यानी आपको 31 मार्च 2020 तक के ब्याज जो भी ड्यू होगा होम लोन पर उसका आपको डिडक्शन निश्चित रूप से मिलेगा, इसमें कोई डाउट नहीं है। अंत में सर मैं आप सभी को हार्दिक धन्यवाद देता हूं और ये शुभकामना देता हूं कि हम लोग जल्दी ही कोविड 19 के प्रकोप से बाहर निकल करके आएँ। हाँ, मेरी ये विनती भी आप सबसे अवश्य है कि भारत सरकार एवं राज्य सरकार द्वारा समय समय पर इशू की गई गाइडलाइंस का हमें निश्चित रूप से अक्षरशः पालन करना है। धन्यवाद। जय हिंद।